हेलो दोस्तों, real farming में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गर्मियों के सीज़न में barbati ki kheti. तो दोस्तों, मैंने एक एकड़ खेती में बरबट्टी की खेती लगाया हूँ। तो आप देख सकते हैं पैंतीस से चालीस दिन हो चुका है, उसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी है और उसमें वायरस जैसी कोई समस्या नहीं, क्योंकि मैं समय समय पे उस पर कीटनाशक का प्रयोग करता हूँ। तो ये देख सकते हैं तीन साढ़े तीन फीट की हो चुकी है। तो मुझे जल्दी से इस तरह से मजबूत मचान बना देना है। तो इस तरह से लगती है। गर्मियों के सीज़न में आपको हर दिन हार्वेस्टिंग करना पड़ेगा। पहले पहली बार जब एक दो बार आप हार्वेस्टिंग करेंगे तो कम निकलेगी, लेकिन जैसे बढ़ता जाएगा उसका बेल आप तोड़ते तोड़ते थक जाएंगे। एक एकड़ से आप, मैं कहता हूँ एक एकड़ खेती में आपको हर दिन आप बरबट्टी हार्वेस्टिंग करेंगे तो 200 किलो से लेके 180 किलो तक आपको मिलेगा। अगर आपकी अच्छी मेहनत हो तो 250 किलो तक भी निकल सकता है। तो मैंने दोनों को डिस्ट्रीब्यूशन रखा है, उसका पाँच फुट है और जहाँ जहाँ टपक इरिगेशन गिरता है वहीं पे दो या तीन सीड मैंने लगाया है। तो हमें जिगजैग खेती करना चाहिए। तो दोस्तों, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। आगे भी इस तरह से मैं आपको जानकारी देता रहूँगा। जैसे आप देखते जाएंगे आपको एक्सपीरियंस होता जाएगा और आप भी एकदम सही तरीके से barbati ki kheti करेंगे। तो दोस्तों, शुरुआत के तौर पे जैसे फरवरी महीना आता है, हम सीड लगाते हैं तो जैसे छोटा पौधा होता है तो उसमें ज़्यादा कीट लगते हैं, तो उसको हमें समय समय पे कीटनाशक का प्रयोग करके हमें कंट्रोल करना पड़ेगा। बाद में मैं बताता हूँ कौन-कौन से कीट उसमें लगते हैं। तो दोस्तों, ये बेल चलना शुरू हो चुका है, उसके लिए मुझे फटाफट अब मचान बनाना पड़ेगा। मचान बनाएगा तो उसमें बहुत जल्दी, मतलब एक अभी एक चालीस से पचास दिन तक में उसमें बरबट्टी लगना चालू हो जाएगा। बरबट्टी की खेती है उसमें बहुत डिमांड है उसकी, अगर मार्केट में लेकर जाएगा तो पहले आपकी तुरंत बिक जाएगी, ऐसी है। तो दोस्तों, मैं अभी आपको बताता हूँ, अगर दवा का छिड़काव नहीं करेंगे तो इस तरह से वायरस लगता है इसमें, इस तरह से थ्रिप्स काली और येलो कलर की बहुत लगती है शुरुआत के दिन में। तो आप इमिडाक्लोप्रिड लेना है एक प्रति एम एल और साथ में थ्रिप्स की दवा मिक्स करके इसको पाँच पाँच दिन के अंतराल आपको दवा का छिड़काव करना पड़ेगा, तभी ये कंट्रोल होगा। क्योंकि थोड़ा मुश्किल है लेकिन बहुत आसान है। जैसे बेल चलना इस तरह से चालू हो जाएगा फिर उसमें ज़्यादा वायरस या कीट नहीं लगती है।
तो दोस्तों, जब भी आप बरबटी की खेती करते हैं तो आप मचान विधि से खेती करना। उसमें अगर मचान विधि से खेती करेंगे तो उसमें बहुत अच्छी बरबट्टी लगती है। अगर आप नीचे करेंगे तो आपका बहुत नुकसान है। मैं इसके लिए कहता हूँ मचान विधि से आपको करना पड़ेगा। एक एकड़ खेती में अगर आप खेती किया है तो कम से कम आपको बहुत अच्छा इनकम मिलेगा।
और टाइम टाइम।
आप आपको कुछ एक भी एक भी बार आपने खेती नहीं किया तो मेरे चैनल पे आप देख के खेती कर सकते हैं, इसमें आपको रियल जानकारी मिलेगी। तो किसान भाइयों, बरबटी की खेती ज़्यादातर गर्मी और बरसातों में होती है, तो दोनों में अच्छा हमको रेट मिलता है। दोनों सीज़न में आप लगा के आप खेती कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, अभी अभी जब तक उसमें बरबटी नहीं लगती है तब तक उसको खाद नहीं देना और पानी भी बहुत कम चलाना, क्योंकि जैसे कम चलाएंगे तो उसमें जब ज़्यादा दिनों के अंतराल पे जैसे पानी देगा तो उसकी बहुत तेज़ी से बढ़वार होती है। और इस तरह से आप देख सकते हैं उसमें ज़्यादा वायरस नहीं लगेगा। लेकिन जब आप पहली बार खेती करते हैं तो उसको मचान पहले बना के रखना, लेकिन इस तरह से आप बेल चलना चालू हो जाएगा तो आपको वो हाथ में नहीं आएगी। बेलों से बेल अपना जकड़ जाती है, फिर टूटने की संभावना रहती है। इसके लिए आपको जल्दी से आपको मचान बनाना पड़ेगा। जैसे लगना चालू हो जाएगा तो उसमें बहुत सारा खाद हम देते हैं। तो मेरे चैनल पे आपको नहीं है तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। तो दोस्तों, ये एक एकड़ मैंने खेती लगाया हूँ बरबट्टी की, जो मैं हर साल लगाता हूँ। उसके लिए मैं, मुझे एक्सपीरियंस है, मुझे पता है, तभी मैं आपको जानकारी देता हूँ। मैं गलत जानकारी नहीं दूँगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।